My name is Kuldeep Mishra, welcome you all in my channel. आज का टॉपिक हमारा है intouch पर वॉच कैसे बनाते हैं, डिजिटल और analog दोनों, राइट। तो अभी मैं आपको एक बार रन करके दिखाता हूं कि किस तरह से काम करता है, फिर आगे हम आगे कंटिन्यू करेंगे। ये हमने ऑन किया, ये देखिए हमारा वॉच चल रहा है, analog भी हमारा रनिंग में है और उसके बाद हमारा डिजिटल भी हमारा दिखाई दे रहा है। अब इस टॉपिक में हम आज यही सीखेंगे कि वॉच बनी कैसे और किस तरह से काम करती है। तो चाहिए वापस आते हैं और हम लोग सेम यही प्रोग्राम बनाकर देखते हैं कि ये किस तरह से बनेगा। तो सबसे पहला टास्क क्या होगा, हम एक intouch पे जाएंगे, intouch को ओपन करेंगे, राइट। intouch ओपन करने के बाद फिर हम आगे प्रोसेस करेंगे। तो हमने intouch को ओपन किया। आ, बहुत बार आप लोगों ने डिजिटल हो सकता है काम किया होगा, डिजिटल वॉच बनाई होगी। हम डिजिटल और analog दोनों पर काम करेंगे और आज दोनों वॉच को बनाकर देखेंगे। यहाँ पर हमारा जो यूज होता है वो यूज होता है हमारा window script. Window script के थ्रू हम इस वॉच को बनाते हैं। तो कंप्लीट ट्यूटोरियल कंप्लीटली हम उसको देखते हैं कि वो किस तरह से काम करता है और कैसे चलेगा, वो चीजें हम यहाँ पर देखेंगे। क्लियर? तो हम वेट करते हैं, सॉफ्टवेयर ओपन करते हैं। सॉफ्टवेयर ओपन होने के बाद हम फाइल पे जाएंगे, न्यू विंडो किया, विंडो करने के बाद हमने विंडो को बड़ा कर दिया। अब हमें वॉच बनाना है तो हम कहाँ जाएंगे, सिंबल फैक्ट्री में चलते हैं। सिंबल फैक्ट्री में जाने के बाद हम क्लॉक लेके आएंगे। क्लॉक में गए और हमें ये वाला क्लॉक अच्छा लग रहा है, हमने इसको यहाँ ला के रख दिया। इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। अब मुझे इसका कलर अगर ठीक नहीं लग रहा है तो मैंने डबल क्लिक किया, बैकग्राउंड कलर को मैं कर देता हूं ब्लू और अंदर के कलर को हम कर देते हैं कैसा, पर्पल कलर, और हमने इसको क्या कर दिया, ये देखिए हमारा बन गया। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, सेल सिंबल में जाएंगे, ब्रेक सेल करेंगे, फिर राइट क्लिक करेंगे, सेल सिंबल में जाएंगे और उसके बाद मेक सेल कर देंगे। अब यहाँ डबल क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर हमें आवर्स, मिनट और सेकंड के टैग नेम देना है। तो मैंने आवर्स, मिनट, सेकंड के टैग नेम दिया। मैंने यहाँ पे ए दे दिया, यहाँ मैंने बी दे दिया, यहाँ मैंने सी दे दिया। उसके बाद सेव करने जाएंगे तो डिफाइन करने को बोलेगा, आप डिफाइन करते जाइए। डिफाइन करने के जाए पर पहले लॉग डेटा सेलेक्ट करें, फिर मेमोरी टाइप में जाएं और उसको रियल सेलेक्ट कर दें, मेमोरी रियल क्योंकि analog प्रॉपर्टीज हैं। ओके करें, सेव करें, क्लोज करें। फिर बी को डिफाइन कर दें, लॉग डेटा में गए, मेमोरी रियल कर दिया, ओके किया, सेव किया, क्लोज कर दिया। देन सी को भी डिफाइन कर देते हैं, लॉग डेटा सेलेक्ट किया, मेमोरी रियल कर दिया, ओके किया, सेव किया, उसके बाद क्लोज कर दिया।
ये हो गया हमारा, हमने इसे ओके कर दिया। अब हमारा analog प्रॉपर्टी लग चुका है। अब हम एक बटन लेके आते हैं, तो बटन लाने के लिए हम चलते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर जाएंगे, स्विच लेके आते हैं, ये स्विच ले आए, ये वाली स्विच लाई, ये स्विच को लाके यहाँ रख दिया। स्विच को डबल क्लिक किया, स्विच का टैग नेम हमने दे दिया क्या, एस। ओके करेंगे, डिफाइन करने जाएंगे, लॉग डाटा सेलेक्ट करेंगे, मेमोरी डिस्क्रीट सेलेक्ट करेंगे, सेव करेंगे और उसके बाद क्लोज कर देंगे। यहाँ तक हो गया। अब उसके बाद अगला मैं इसका आ, नाम भी लिख देता हूँ, राइट। जो भी आप डिफाइन करना चाहते हैं, जो भी आप प्रिंट करना चाह रहे हैं, उनको आप यहाँ पे लिख दें कि आप क्या रन करना चाह रहे हैं। जैसे आप टाइमिंग देना चाह रहे होंगे कि हम आवर्स दे रहे हैं, मिनट दे रहे हैं, सेकंड दे रहे हैं, तो उन तीनों को हम यहाँ पे डिफाइन कर देंगे। तो जिससे क्या होगा कि हमें दिखाई देता रहेगा कि हमारा स्क्रीन पे भी वो विजिबल रहेगा और हम उसको समझ पाएंगे कि किस तरह से काम करेगा। तो हम कैपिटल में लिख देते हैं H O U R R dash, फिर आया, फिर टैग नेम लाए, फिर यहाँ पे लिख दिया मिनट, ठीक है। तो M I N U T E आगे कर दिया। फिर उसके बाद हम सेकंड भी लेके आते हैं और यहाँ हम सेकंड लिख देंगे, राइट। तो सेकंड लिखने के बाद हम आगे जाएंगे। अब टैग नेम लगा देते हैं जिससे वो हमें दिखाई देगा। अगर ये आपको थोड़ा ऊपर लग रहा है तो थोड़ा सा नीचे ले लीजिए, टाइप अलाइनमेंट सही कर लें। फिर उसके बाद हम कहाँ गए, टी पे गए, यहाँ आए, हमने कर दिया डबल हैश। अब इसको थोड़ा सा बड़ा कर लीजिए अगर लगे तो, जिससे आपको बड़ा बड़ा दिखाई दे। इसी को कॉपी करिए, पेस्ट कर दीजिए, फिर कॉपी करिए, फिर पेस्ट कर दीजिए, ठीक है। दोनों को कॉपी पेस्ट कर दिया हमने और इनका अलाइनमेंट उसके अकॉर्डिंग हमने सही कर दिया। कलर आप चाहते हैं, अगर आप कलर बदलना चाहते हैं तो आप यहाँ पर टेक्स्ट में आए, टेक्स्ट में आने के बाद इसका कलर प्रिंट बदल दें। अगर आपको कोई भी कलर चेंज करना है, रेड करना है, रेड कर दीजिए। इसको सेलेक्ट किया, कलर पे आए, रेड कर दिया। इसको भी रेड कर देते हैं अपन और नीचे वाले को भी रेड कर दिया, ठीक है। इतना काम हमारा हो गया। अब हमारा अगला काम होता है window script लगाना। तो हम राइट क्लिक करेंगे, window script पे आए। window script में आने के बाद सबसे पहले हम window script लगाएंगे कहाँ पे, ऑन शो। जब वो शो हो रहा है तो क्या करना है मुझको, ठीक है। तो हम कहाँ जाएंगे, एक मिनट रुक जाइए।
हम कमांड दिखाते हैं आपको। यहाँ पे गए, हमने इसको कॉपी कर लिया। सबसे पहले मैंने लिखा जब शो हो रहा है तो क्या होना चाहिए, ए भी जीरो होना चाहिए, बी भी जीरो होना चाहिए, सी भी जीरो होना चाहिए और स्विच भी ऑफ होना चाहिए। तो आइए यहाँ आते हैं, window script में गए, ऑन शो पे क्लिक किया और यहाँ पर पेस्ट कर दिया। ठीक है, फिर उसके बाद इसको वैलिडेट कर लीजिए। वैलिडेट करने के बाद ओके कर दीजिए। अब उसके बाद अगला मैंने बोला यदि स्विच ऑन है तो सेकंड एक एक बढ़े, जब सेकंड जो हमारा है ग्रेटर देन इक्वल टू 60 हो जाए तो सी, सी अपने आप जीरो हो जाए और बी बराबर बी प्लस वन होने लगे तो बी में एक एक बढ़ने लगे, फिर एंड इफ हो जाए। फिर इफ हमने किया जब बी सिक्सटी से बड़ा हो, बराबर हो जाए और बड़ा होने लगे तो हम बी को जीरो कर देंगे और ए को बढ़ा देंगे। ये सिंपल सा प्रोग्राम हमारा है। ये window script अगर आपने पढ़ी होगी तो आपने वहां पर देखा होगा ये किस तरह से काम करता है। अदरवाइज मेरे नेक्स्ट ट्यूटोरियल में आपको मैं जब window script पढ़ाऊंगा तो मैं उसमें आपको बता दूंगा window script हमारा किस तरह काम करता है। बस सिंपली ये जान ले कि हमने क्या किया है, कंडीशन लगाई है कि यदि हमारा स्विच ऑन है और उस समय पर तब हमारा क्या होना चाहिए, सेकंड एक एक बढ़ जाना चाहिए। जब सेकंड 60 के बराबर हो जाए तो फिर जो है मिनट एक एक बढ़ जाना चाहिए। जब मिनट 60 के बराबर हो जाना चाहिए तो फिर आवर्स एक एक बढ़ जाना चाहिए। अब यहाँ पर कितने सेकंड में चेंजेस होना चाहिए, तो हमने यहाँ पर 1000 मिली सेकंड लिख दिया और इसको हमने कर दिया वैलिडेट। वैलिडेट करने के बाद हमने इसको किया ओके। ओके करने के बाद हम कहाँ जाएंगे, रन करने पे। हमने इसको रन कर दिया, ओके करते हैं, इग्नोर कर देते हैं, ओके। जैसे ही स्विच ऑन करेंगे हमारा वॉच चालू हो जाएगा। ठीक है, अब हमारा analog वॉच चालू हो गया, हमारी analog चीजें दिखाई देने लगी। अब आप यहाँ पर ध्यान से देखिए तो जो मेरा डिजिटल था वो वर्किंग मोड पर अकेला नहीं आया। तो अब अगर इसी को हमें analog और डिजिटल दोनों चलाना है तो क्या करेंगे वो देखते हैं। तो हम क्या जाएंगे, वापस से डेवलपमेंट पर आए और सिंपली जो मैंने डबल हैश टैग लगाया था उस पर डबल क्लिक करिए। उसमें कहाँ जाए, analog पे। analog पे आने के बाद इन्हीं का टैग नेम दे दीजिए। आर्स का टैग नेम क्या था, ए। ओके कर दीजिए, ओके कर दीजिए। मिनट के टैग नेम पे आइए, यहाँ analog पे जाइए, मिनट का टैग नेम दे दीजिए बी, ओके कर दीजिए। सेकंड के टैग नेम पर आइए और यहाँ पर analog पे जाइए और यहाँ पे सेलेक्ट कर दीजिए सी और इसको ओके कर दीजिए। तो अब आपकी ये वॉच analog और डिजिटल दोनों काम करने लगेगी। ये देखिए मैंने इसको ऑन किया, ये आपका वर्किंग मोड पर आ गया। जैसे ही एक सेकंड पूरा होगा मिनट अपने आप आ जाएगा। तो यहाँ analog और डिजिटल मेरा दोनों चल रहा है। अगर आप स्विच नहीं लगाना चाहते हो तो बिना स्विच के भी प्रोग्राम लिख सकते हो। तब आपको बस एक काम करना होगा, आप सीधे प्रोग्राम लिखना शुरू करेंगे। If S greater than is equal to sixty, तो फिर वहां से डायरेक्ट प्रोग्राम चलने लगेगा, तो स्विच का काम खत्म हो जाएगा। लेकिन मैंने इसको स्विच के साथ लगाया हुआ, तो मैंने प्रोग्राम स्विच के साथ लगाया हुआ है। जैसे ही हमारा एक सेकंड होगा, देखना आप मिनट की वैल्यू बढ़ जाएगी और दूसरा हमारा मिनट में भी हमारी काउंटिंग स्टार्ट हो जाएगी। अब इसके अलावा आप दूसरा काम एक और कर सकते हैं। अगर आपको ये मूवमेंट नहीं करना है तो आप इसकी जगह पर एक अलग अलग दो लाइन लेकर आए, उसमें अपनी खुद की वॉच बना सकते हैं। हमने सिंबल फैक्ट्री से वॉच लेकर के काम कर लिया, तो आप अलग अलग तरह से वॉच बना सकते हैं, चाहे डिजिटल बनाना चाहे डिजिटल बना लें, analog बनाना चाहे तो analog बना लें। तो देखिए जैसे ही हमारा एक सेकंड पूरा होगा हमारा मिनट स्टार्ट हो जाएगा। देखिए मिनट का कांटा हमारा एक मिनट आगे बढ़ गया और हमारा डिजिटल में भी एक मिनट हो चुका है। क्लियर? हम वापस से डेवलपमेंट पे आते हैं। उम्मीद है कि आपने ये जो वॉच का प्रोग्राम देखा होगा आपसे बन जाएगा। So thank you so much, thanks a lot. Next video में मैं आपको आगे के ट्यूटोरियल दूंगा, तो आप हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लें, तो आपको जो भी नए ट्यूटोरियल्स हैं वो आपको मिलते जाएंगे scada से रिलेटेड। सो uh, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। So thank you, thank you.